बिसमिल्य रखान रहीम असलाम लेकूम कैसे हैं आप सब जी आज मैं बना रही हूं स्मोकी चिकन मलाई बोटी चिकन मलाई बोटी की हांडी ठीक है इसके लिए मैंने लिया है देही एक पाव क्रीम एक पैकेट और दो तर्म्यानी साइज के प्यास जो मैंने चौक कर लिये हैं अद्रक को पीस लिया थोड़ा सा लसन कुटी वी हरी मिर्च नमक पिसी वी काली मिर्च एक चमच ऑईल और यह चिकन प्रेस्ट के पीसेज बने लिये हैं अब इनके मैं सबसे पहले कटिंग कर लेती है चिकन क अब इसका साइज इतना ही रहे रखेंगे जो के हम इसप्रेस जो धोर धिकन की मैंने कटिंग कर ली है डीक हम दूरी चिक हैं अब डालंगी एक बाल में बिस्मिल्ला रह्मान रहे हैं कोईला रखा हुआ था मैंने गरम होने के लिए और मैं इसे अब स्मोक करूंगी जड़ा सा इसे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा हो जाएगा 20-25 सेकंड के लिए इसे में कवर करके तो रखूंगी अब बनाना शुरू करेंगे सब्सक्रे पहले कडाई में डालूंगी मैं आयल इसके साथ ही चॉप किया हो प्यास प्यास का सिर्फ कलर चेंज करना है और इसको ब्राउन नहीं करना ब्राउन करने से फिर वह उसकी जो चिकन हांडिया उसकी शकल ही फरीटी प्रेंट हो जाती है अब मैं डालूंगी इसमें कुटा वाद्रट लसन इसे चंद सेकंड के लिए प्यास के साथ इससे भून लेंगे अब मैं डालूंगी इसमें कुटी हरी मेर्च अब किसी काली मिर्च एक चमच और इसके साथ ही में खोशामल करूंगी चिकन इसमें नमक कभी हम नहीं डालेंगे इसमें इसमें थोड़ा साथ भून लें इसके साथ लसन और प्यास के साथ दर्समें चिकन को फ्राइ करने के बाद मैं इसमें शामिल करूंगी दही इसमें बाइरा शामिल रहा है दही मैंने एक पॉल लिया था और मैंने सारा ही इसमें बार दिया था कि दही डालने के बाद मैंने से दस्मेंट के लिए पकाया है दही में और एक मैं आपको टिक देती हूं कि इसका ना जिस हांडी में दही ज्यादा डाले ना उसमें नमक रंसा वो आप बिल्कुल एंड में डालें दही डालने के बाद ताके इसका यह होगा कि जो दही का अपना फ्लेवर रहना वो इसमें सालन में जुन से ना अच्छी तरह इसमें शामिल हो जाएगा तो नमक जुन से ना फिर आप डालें शुरू में मैंने नमक ती डाला था अब डाला है मैंने नमक कुला इसका कर देंगे बहुत ही हल्का और जहां मैं इसके शामिल करूंगी पिल्कुल आफिर मैं क्रीम क्रीम डालने के बाद इसे मैं हिला दूंगी मैं अच्छी तरह मिक्स कर दूंगी सारे अच्छी जब्रदस समोक की मुलाई हांडी हमारी रेडी है चूलिया कर देंगे ब्रांद और इसे करते हैं डिशोड अब हम करते हैं डिशोड इसे जब्रदस चिकन मलाई हंडी हमारी रेडी है बहुत अच्छी खुश्पू आ रही है आप भी जरूर ट्राइक करें और बताएं कि हमारी आज की रेसिपी आपको कैसी लगी अपना बहुत सा ख्याल रखें दौा में जाद रखें आँके लाफिस